मेरी मोस्टली वीडियोस होती हैं टीनेजर्स को लेकर और यंगस्टर्स को लेकर, लेकिन आज की मेरी ये वीडियो है मम्मी पापा के लिए, यानी पेरेंट्स के लिए। आज मैं आपको बताऊंगी कि जो आ, मम्मी डैडी हैं वो अपन कुछ साइबर टिप्स को अपना कर कैसे अपने बच्चों को सेफ रख सकते हैं SOCIAL MEDIA पर, इंटरनेट की दुनिया में। क्योंकि अगर आप उनको SOCIAL MEDIA अकाउंट्स यूज़ करने से रोकेंगे तो वो मानने वाले तो हैं नहीं। ऐसा तो नहीं है कि आपने मना किया और वो हट गए, वो किसी और दूसरे तरीके से उसको यूज़ करेंगे। तो उससे बेटर है कि आप कुछ सेफ्टी टिप्स आजमाएं और बेहतर है कि वो आपके सामने ही जो भी SOCIAL MEDIA अकाउंट्स वो यूज़ करते हैं आपके सामने ही करें। तो सबसे पहले तो अगर आपके घर में मोस्टली लैपटॉप ही यूज़ होता है, तो अगर आपके घर में लैपटॉप है तो कभी भी अपने बच्चों को डोर बंद करके अगर वो ऑनलाइन है, SOCIAL MEDIA अकाउंट यूज़ करते हैं, तो प्लीज़ आप कभी उन्हें डोर मत बंद करने दीजिए। आप हमेशा उनके डोर को ओपन रखवाइए, उनके रूम के डोर को। और अगर कंप्यूटर है आपके घर में तो कंप्यूटर को हमेशा कॉमन एरिया में रखिए जहाँ पर फैमिली मेंबर्स आते जाते रहें। ऐसे कोई उन्हें प्राइवेसी या एक कॉर्नर वाली जगह मत दीजिए जहाँ वो क्या कर रहे हैं पता भी ना चले, क्योंकि ये उनके लिए सही नहीं है। अब सेकंड है कि अगर आप जो भी वो SOCIAL MEDIA अकाउंट्स यूज़ करते हैं तो आप थोड़ा उन पर उनकी जो भी वो कंटेंट है, किस तरह के उनके दोस्त हैं, किस तरह की उनकी चैट है, आप थोड़ा उस पर ध्यान दीजिए, थोड़ा ट्रैक कीजिए उन चीज़ों को। ये कोई प्राइवेसी ब्रेक करना नहीं है, आपका राइट है, आपके अपने बच्चों की सेफ्टी के लिए आप ये सब कर रहे हैं, तो थोड़ा ट्रैक रखिए वो किससे बात करते हैं और कैसे उनके दोस्त हैं, क्योंकि मोस्टली आजकल सब स्ट्रेंजर्स को अपना फ्रेंड बनाना ज़्यादा पसंद करते हैं और उन्हें नहीं पता कि ये उनके लिए कितना बड़ा खतरा हो सकता है। अब थर्ड जो है सेफ्टी टिप, वो ये है कि अगर बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे फेसबुक हो गया, Instagram हो गया और स्नैपचैट हो गया, जो जो अंडर थर्टीन है उनको अलाउ नहीं करते। तो आप प्लीज़ अगर आपका बच्चा ये रूल तोड़ता है तो आप बिल्कुल उसे सपोर्ट मत कीजिए। अंडर थर्टी बहुत सारी ऐप्स हैं जहाँ पे एज दी जाती है, रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, तो वो हम सब की सेफ्टी के लिए होता है, बच्चों की सेफ्टी के लिए होता है, हम सब की सेफ्टी के लिए होता है। तो इन रूल्स को ज़रूर फॉलो करें। नेक्स्ट टिप्स जो है वो है कि अगर आपको कभी ऐसा लगे कि जो कंटेंट है आपके बच्चे से रिलेटेड है और वो बहुत गलत है या सही नहीं लग रहा है आपका, तो प्लीज़ आप तुरंत उसकी जो कंप्लेंट है वो साइबर सेल में करें। अगर आपको कोई भी चैट ऐसी गलत लगती है, क्योंकि बहुत आजकल ये सब बहुत चल रहा है कि बच्चों को इन चीज़ों में बहला फुसला कर आ, कुछ गलत तस्वीरें ले लेना, वीडियोस ले लेना, तो आप इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखिए कि कोई किसी के बहकावे में ना आ रहा हो इन सब चीज़ों में।
अब जो मेजॉरिटी ऑफ किड्स है, जो ज़्यादातर जो बच्चे हैं, वो अपने पेरेंट्स से अगर वो ऑनलाइन उन्हें परेशानी हो रही है या फिर कोई बुली कर रहा है तो वो नहीं अपने पेरेंट्स से ये चीज़ें शेयर करते। क्यों? क्योंकि उन्हें डर होता है कि अगर हमने ये बात शेयर की तो हमारे पेरेंट्स तो हमारा ऑनलाइन जो हम social media अकाउंट्स यूज़ करते हैं वो बंद कर देंगे, हमें यूज़ ही नहीं करने देंगे। तो एटलीस्ट इतना विश्वास उन्हें अपने पेरेंट्स पर हो कि अगर उन्हें कोई परेशान करता है ऑनलाइन, उन्हें कोई बुली करता है, किसी तरह का कुछ गलत उन्हें लग रहा है या फिर उन्हें लगता है कि मैं इस मतलब कुछ मैं फंस गया हूँ किसी चीज़ में, तो वो अपने पेरेंट्स से वो बात शेयर कर सके। उनके अंदर ये डर ना हो कि मेरा social media अकाउंट बंद हो जाएगा, यूज़ होना, इंटरनेट यूज़ होना बंद हो जाएगा। तो ये एक विश्वास रहे। और अगला है कि अगर आपको एक तो आप अपने बच्चों को ये ज़रूर बताइए कि जो भी social media अकाउंट्स वो यूज़ करते हैं वो प्राइवेसी सेटिंग ज़रूर रखें। अपने हर चीज़ रियल बताना ज़रूरी नहीं है कि अपनी लोकेशन बता देते हैं, अपना रियल नेम बता देते हैं, किस स्कूल या किस कॉलेज में है वो बता देते हैं। तो ये सब चीज़ें वो ना बताएं, ये चीज़ आप उन्हें थोड़ा समझाएं। तो ये कुछ टिप्स हैं जो अगर आप ध्यान में रखें और तो बच्चे ईज़िली और सेफली जो है वो इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, लास्ट में आप लोग भी जो भी ऐप्स वो यूज़ करते हैं उसकी बेसिक नॉलेज एटलीस्ट आपको, आप सीखिए उसको, आपको बेसिक नॉलेज हो। वैसे मोस्टली पेरेंट्स आजकल social media अकाउंट्स यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी जो नहीं करते या फिर जो कम करते हैं, फेसबुक या Instagram करते हैं और कुछ यूज़ नहीं करते, तो जो भी आपके बच्चे जिस भी ऐप का इस्तेमाल करें आप उसकी थोड़ी सी नॉलेज ज़रूर रखिए। स्पेशली अगर वो चैट की है, वीडियो इमेजेस की है, तब तो खासकर आप इस चीज़ का ध्यान रखिए।